ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धरमेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशी फल यह राशी फले 6 अगस्त 2022 शनिवार का दिन है स्रावन महा के शुकलपक चिक दो राशियों में इस दिन चंद्रमा मिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुद्याद आव अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर करनुसार कर सकते हैं। कई स्थानों पर राहुकाल माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी करक राशी में वहीं चंद्रमा तुला एवं ब्रश्चिक दो राशियों में विराजित रहेंगे। वरश्चिक मकर एवं कुम्ब ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रहने वाली है। करक रिक्षितर में एक नई उपलब दी इनको प्राप्त हो सकती है। आर्थिक फाइदा भी इनको प्राप्त हो सकता है। धनलाब के सांसाथ जो काम इनके द्वारा किया जाएगा उसमें भी इनको कई गुना अधिक फाइदा होने का संयोग बन रहा है। कुल मिला करके इन छे राशी वालों के लिए दिन सबसे विशेश साबित होगा। अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी भल बताने जाना है। हमारे इस ग्या पूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा। समय का भरपूर सद्वयोग करे। रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होगे। भविश्य संबंदी महत्पूर्ण योजना बनेगी। धनलाब होगा। नया काम आपका शु रासी की, राजनितिक तथा सामाजी काजियों के प्रती आपका रुजान बढ़ेगा। और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे, नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी। यदि आपने उधार पैसा दिया है, तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा, विध्यारतियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशक्ता है, मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए, इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक स और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करते हैं मितुन राशी की, आज आप रोजमर्णा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे, इससे आपकी मानसिक वा शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी, तथा एक नई उर्जा का प्रभाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे, आर्थिक विवस्था में सुधार दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा, और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा, अब हम बात करते हैं करकराशी की, आज क सामने परास्त हो जाएंगे, कोई महत्वपूर्ण शुरुबात हो सकती है, तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं, उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक पा कारे में विचार विमर्ष करेंगे, धार्मी कारियों में आपकी विशेश रुची रहेगी, परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका वितीत होगा, आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदि आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, कोट कचरी के मामलों में आपको फाइडा होगा, और मानसिक तनाओं से आपको मुक्ती मिलेगी, रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आप आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी, आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी, लोग आपकी प्रसंसा करेंगे, आपको मैन तथा सम्मान भी प्राप्त होगा, और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई सा जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूच तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी, घर में कोई मैंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी, तथा रिस्तेदारों की आबाद रही बनी रहेगी, और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या जैसे की, धार्मिक कारियों में आपका विश्य ही रुजहान रहेगा, तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे, आपका रुद्बा बने रहेगा, और लक्ष के प्रती आप एकागर चित रहेंगे, सफलता आपको वश्य ही प्राप्त होगी, नया वाहन, नई वस्तु खरिदने के विश्य में आप विचार विमर्श कर सकते हैं, उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल, गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अं मैंसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा, इस्ताई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीद फरोक्त की कोई योजना चल रही है, तो उसमें गंभीरता पुरवक विचार करें, इस समय परिस्तियां आपके पक्ष में ह किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए, उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, आज किसी जर्वत्मन मित्र की सहयता आपको करनी पड़ेगी, और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी, और अध्यनरत बच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित पर आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्वराशी की, इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनो बल्व आत्म इश्वास पेदा करेंगे, सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लोग आप उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने खिचडी का दान करेंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज द समाचार आपको प्राप्त होने वाला है, उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, तो मित्रो या बारा रा सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजे, आपको और आपके पूरे परिवार को, सादर जैसी क्रिश्न, सादर धन्यवाद,